तो चलिए स्टूडेंट, एक लेटेस्ट अपडेट आ रही है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी उन बच्चों के लिए जो काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे थे न्यू रजिस्ट्रेशन का, न्यू एडमिशन का, ठीक है, और जिनका रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो गया था उनको एक्सटेंड करना था, ठीक है, और जो लोग O Level पास थे और ए लेवल में जाना चाहते थे उन सभी के लिए नालेट ने डेट को जो है वो ओपन कर दिया है, ठीक है। क्या डेट है, कंप्लीट प्रोसीजर आपको बता देंगे और किसको कौन सा फॉर्म अप्लाई करना है ये ज़रूर ध्यान दे दीजिएगा, नहीं तो अगर गलत फॉर्म अप्लाई हो जाएगा तो हो जाएगी दिक्कत आपकी, ठीक है, नहीं तो फिर आपको दोबारा से करना पड़ सकता है। तो जिस जो भी फॉर्म बताया जाएगा जिस स्टूडेंट के लिए वही फॉर्म अप्लाई करें, ठीक है। तो सारी न्यू डेट अवेलेबल करा दी गई हैं जो कि समय से पहले ही प्राप्त हो गई हैं, तो उसको देख लेते हैं। तो वेबसाइट पे आप जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे तो आपको नोटिफिकेशन नहीं दिखाई देगा, यहाँ पे चलते हैं और नीचे आते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आ गया है JULY 2023 एग्जामिनेशन के लिए जो भी ये रजिस्ट्रेशन का पोर्टल ओपन किया गया है JULY 2023 के लिए एलिजिबल होगा, ठीक है। जनवरी वाले जो थे वो फाइनल हो चुका है, उसमें अब आप ना ही बैठ पाएंगे, ना ही उसमें पेपर लॉक कर पाएंगे, ना ही कुछ होगा। जो भी होगा JULY 2023 के लिए होगा। तो देख लीजिए यहाँ पे लिखा गया है last date of submission of online registration application for direct candidate thirty first March. तो देख लीजिए यहाँ पे करीबन तीन महीने का पूरा पूरा टाइम आपको दिया जा रहा है अप्लाई करने के लिए, एडमिशन लेने के लिए। और last date of online registration for institute के लिए भी थर्टी फर्स्ट मार्च है, ठीक है। ये हो गया ओ का, ए का भी देख लीजिए तो डायरेक्ट का है थर्टी फर्स्ट मार्च और इंस्टीट्यूट का है आपका दस अप्रैल, ठीक है। तो ये है आपकी लेटेस्ट डेट। ओ और ए की देखिए यहाँ पे डिक्लेयर की गई है, बी लेवल का अभी कुछ यहाँ पे नहीं है। तो ओ और ए लेवल की new admission, new registration, fresh admission की जो डेट है वो थर्टी फर्स्ट मार्च आ गई है, ठीक है। अब आप अपने एडमिशन ले सकते हैं। अभी आपको पूरा फॉर्म दिखाएंगे कहाँ से कहाँ लेना है। और तीन काम इसमें आप कर पाएंगे। O Level अगर पास किया है आपने अभी नवंबर में तो अब आप O Se A में ट्रांसफ़र कर पाएंगे, चाहे आप डायरेक्ट हो चाहे इंस्टीट्यूट हो, कैसे करना बता देंगे अभी हम, ठीक है। जिनका अभी JULY 2022 में रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो गया है और उनके पेपर कुछ बचे हुए हैं, एक या दो पेपर, तो वन ईयर के अंदर यानी कि JULY 2023 से पहले उनको रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिससे कि वो बचे हुए पेपर दे सकते हैं। तो वो अब आप कर सकते हैं क्योंकि डेट ओपन हो गई है थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले। तो अभी आप कर दें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, देर क्यों करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं, डेट आपको पता चल गई, यहाँ पे साफ साफ मेंशन कर दी गई है, ठीक है।
तो क्या क्या आप कर पाएंगे वो मैंने आपको बता दिया। अब एक एक प्रोसीजर आपको दिखा देते हैं। तो सबसे पहले दिखा देते हैं कि अगर न्यू एडमिशन या फ्रेश एडमिशन लेना है ओ या ए लेवल में तो कैसे लिया जाता है, और डायरेक्ट हो चाहे इंस्टीट्यूट से हो। न्यू के लिए बता रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको जाना है न्यू वालों के लिए अप्लाई ऑनलाइन वाले लिंक पे, और अगर डायरेक्ट ओ में लेना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करें, ए में लेना चाहते हैं तो यहाँ पे जाएं, ठीक है। हम हम ओ में जाते हैं पहले और टिक करते हैं यहाँ पे, एग्री पे कर, करते हैं क्लिक। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको जब देखिए एग्जाम टाइप यहाँ पे शो हो रहा है, JULY 2023, फ़ीस है आपकी फाइव हंड्रेड रुपये एडमिशन की, और ये वैलिड रहेगा आपके लिए पाँच साल तक। तो अभी लेंगे एडमिशन दो हज़ार तेईस के अनुसार, तो ये पाँच साल आप इसमें जोड़ लीजिए, ये तब तक आपका वैलिड रहेगा, दोबारा आपको पेमेंट नहीं करनी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन होता है, अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन किया है तो यस करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डाल के चेक कर सकते हैं, यानी डुप्लीकेट एंट्री हो जाती है कभी कभार। अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करें अगर एकदम फ्रेश चाहते हैं, ठीक है। अगर को कोशिश करें कि आप यही वाला ऑप्शन सेलेक्ट करें, यहाँ पे ना जाएं, इंस्टीट्यूट में एडमिशन ना लेके डायरेक्ट ही एडमिशन लें, सबसे बेस्ट ऑप्शन है। और ये सिंपल सा फॉर्म है, इसमें कुछ नहीं है, अपना जो भी आपके डिटेल है वो अपना फिल कर दें इस प्रकार से, ठीक है। ये सारा एड्रेस वगैरह। यहाँ पे आपको थोड़ी सी दिक्कत होती है हाईएस्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में, तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ क्या फिल करना है। Ten plus two, ten plus I T I अगर आपके पास है, या टेन प्लस टू है, ठीक है, एन सी बी टी कोपा का है, या फिर ग्रेजुएशन और हायर या पॉलिटेक्निक, इनमें से कोई भी अगर आपके पास है, जैसे मान लीजिए टेन प्लस टू आपने क्लियर किया है, ठीक है, इस प्रकार से। इससे ऊपर की डिग्री होगी जैसे ग्रेजुएशन होगी तो देखिए एक्सपीरियंस वाले में कुछ नहीं आएगा। अगर टेन प्लस टू है आपकी और एज जो है एटीन प्लस है, यानी कि नाइनटीन ट्वेंटी इस प्रकार से है, तो कोई भी सर्टिफिकेट आपको शो नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। और ईयर ऑफ पासिंग जो भी है वो यहाँ फिल कर दीजिए। और अगर डायरेक्ट है तो देखिए यहाँ एक्सपीरियंस मांगता है मिनिमम वन ईयर का। आपको यहाँ क्या फिल करना है, वन फिल करके फॉर्म को अप्लाई कर देना है अगर आपकी एज है नाइनटीन प्लस और टेन प्लस टू पास है। कोई भी सर्टिफिकेट आपका नहीं मांगा जाएगा, सर्टिफिकेट आपका आ जाएगा, सारे एग्जाम भी हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। हाँ, बिलो अगर एटीन आते हैं तो फिर लगेगा, अगर इंस्टीट्यूट के थ्रू जाते हैं तो वो भी नहीं लगेगा। अगर इससे ज़्यादा क्वालिफिकेशन है तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन हट जाता है, तो कोई भी दिक्कत आपकी नहीं है। आप बार बार इसको मैसेज करके पूछेंगे, उससे अच्छा है कि इसको एक बार देख लें और फॉर्म को फिलअप कर दें। फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करनी है फिफ्टी के बी की, ठीक है। यहाँ पे सिग्नेचर रहेगा और अपलोड लेफ्ट हैंड का थंब इम्प्रेशन यहाँ पे आएगा, ठीक है। और यहाँ पे कोई विजुअल मार्क कोई आपके बॉडी में चिन्ह हो वो फिल करके और सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। और इस फॉर्म को प्रिंट करने के बाद आपको कहीं भेजना नहीं है, इसको अपने पास रखना है। इसको अप्लाई करने के बाद आपको मिलता है एक एप्लीकेशन नंबर, ठीक है, वो बता देता हूँ पूरा। एप्लीकेशन नंबर एक मिलेगा आपको, उसको आपको संभाल के रखना है।
उसके बाद 10 से 20 दिन में या 30 दिन के अंदर आपको मिलेगा रजिस्ट्रेशन नंबर, जो भी आप ईमेल एड्रेस यहाँ पे देंगे और मोबाइल नंबर देंगे उसी पे वैलिड दीजिएगा, बंद वाला नहीं दीजिएगा, जिसका पासवर्ड वगैरह आपको पता हो वो इसमें फॉर्म में फिलअप करेंगे तो आपको 30 दिन के अंदर एक रजिस्ट्रेशन नंबर सेवन डिजिट का है वो नालेट के माध्यम से प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, उसके बाद ही आपके जो है सारे आगे के काम होंगे। तो उसको यहाँ से अप्लाई करने के बाद ओ या ए जो भी है फॉर्म को अप्लाई करने के बाद जब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त होगा तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है न्यू यूज़र पे, और मैं एक बार दिखा देता हूँ। न्यू यूज़र पे क्लिक करके यहाँ पे सेलेक्ट करना है आपको कोर्स ओ लेवल, और जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिलेगा वो यहाँ फिल करना है। अपना नेम, डेट ऑफ बर्थ यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा और कैप्चा कोड डाल के नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा। ठीक है, जो भी आपका नाम हो, जैसे कि इस प्रकार से at the rate one two three four इस प्रकार से, यानी कि पहला कैपिटल रहेगा और बाकी नंबर रहेंगे और एक एक आपका सिंबल कोई सा भी रह सकता है, हैश लगा सकते हैं, एट द रेट डॉलर कुछ भी लगा सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका पासवर्ड बनेगा। ठीक है, उसके बाद फिर आप अपनी प्रोफाइल में लॉगिन कर पाएंगे और आगे का कार्यक्रम जैसे कि पेपर लॉक करना, प्रोजेक्ट की पेमेंट करना, सारी चीज़ें आप अपने प्रोफाइल में यहाँ से कर पाएंगे कैंडिडेट वाले ऑप्शन से। ठीक है, सिंपल से ये करना है। अब आ जाते हैं उनको, उनका प्रोसीजर बता देते हैं जिनको ओ लेवल कंप्लीट है और ए में जाना चाहते हैं। ठीक है, ओ कंप्लीट है, ए में जाना चाहते हैं। अब ये प्रोफाइल के अनुसार अगर देखें तो ये जो स्टूडेंट है हमारे पास, इनका देखिए सब कंप्लीट है, बस इनका जो है प्रोजेक्ट वाला पेंडिंग है। ठीक है, जिस कारण से अभी इनका O Se A में ट्रांसफ़र नहीं होगा, लेकिन ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो जिनको भी ट्रांसफ़र करना है, जिनका कंप्लीट हो गया, सर्टिफिकेट आने के बाद ही करें, क्यों आपके पास अभी टाइम है। सर्टिफिकेट जो आपका है तेरह जनवरी के बाद आएगा, तो उसके बाद ही आप लोग O Se A में रजिस्ट्रेशन करें, उससे पहले नहीं होगा। आपका एग्ज़ाम जो है वो जुलाई में ही आप दे पाएंगे। ठीक है, अगर आप सोच रहे हैं कि जनवरी में दे पाएंगे तो नहीं दे पाएंगे। ठीक है, तो अभी आपको दिखा देते हैं। आपको क्लिक करना है यहाँ पे अप्लाई फॉर एग्ज़ाम, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए अभी इनका अप्लाई है, सॉरी यहाँ पे जाना है कोर्स पे और अप्लाई फॉर रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ठीक है, अभी इनके केस में देखिए अभी लिख के आ रहा है, अभी इनका कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि इनका प्रोजेक्ट पेंडिंग है, प्लस इनका सर्टिफिकेट भी अभी इशू नहीं हुआ है। तो जिनका कंप्लीट है और सर्टिफिकेट आ चुका है, फिर आपको ये वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे सेलेक्ट करना है ए लेवल का ऑप्शन आपका आएगा। ठीक है, यहाँ पे ए लेवल का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है आपको ए लेवल, और यहाँ पे लिख के आएगा your your current level is completed. आपको ए लेवल पे सेलेक्ट करना है डायरेक्ट, और देखिए यहाँ पे JULY 2023 का ऑप्शन है और फीस आ रही है यहाँ पे 500। ठीक है, और यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है जो भी आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन हो, या फिर दो एक O Level भी डाल सकते हैं। ईयर ऑफ पासिंग डाल दीजिए, एक्सपीरियंस में वन फिल करके जो भी आपका रिलीजन है वो सेलेक्ट करके और सिंपल सा 500 पेमेंट कर देंगे तो सेम रजिस्ट्रेशन नंबर आपका हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से होता है। अभी एक प्रोफाइल आपको दिखा देंगे। तो O Se A में जाने के लिए यहीं से लॉगिन करके आपको फॉर्म भरना है। अभी नहीं भरना है, सर्टिफिकेट मिल जाएगा उसके बाद। इकतीस मार्च डेट है तो बहुत अभी टाइम है। अब उनके लिए बता देते हैं जिनका O Level या a level का रजिस्ट्रेशन है वो एक्सपायर हो गया है JULY 2022 में, वो आप Re Registration के लिए एलिजिबल हैं। तो सेम फॉर्म होगा उनका भी। यहाँ पे मान लीजिए O Level का था, ओ पे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन आएगा आपके में Re Registration का। यहाँ अभी इनके में नहीं आ रहा, लेकिन जिनका एक्सपायर हो गया होगा उनके में शो कर रहेगा Re Registration. अगर नहीं शो कर रहा हो तो एक बार हमको व्हाट्सएप पे कॉन्टेक्ट कर ले, आपको बता देंगे। अगर आपके में यहाँ पे देख लीजिएगा स्टेटस में जाके my course में, और यहाँ पे देखिए शो होगा JULY 2022। अगर यहाँ पे शो हो रहा है JULY 2022 तो आपका एक्सपायर हो गया। फिर आपको यहाँ पे क्लिक करना है न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पे सिलेक्ट करना है Re Registration और ओ पे क्लिक करके, और इसकी जो फीस लगेगी आपकी Re Registration की 750 होगी। ठीक है, यहाँ पे 500 नहीं शो होगी, 750 शो होगी। तो 750 आपको पेमेंट करके सेम सेम रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपका होगा वही आपको मिल जाएगा। अगले पाँच साल के लिए जो बचे हुए पेपर होंगे वो आप दे पाएंगे। ठीक है, तो ये वाला फॉर्म अप्लाई करना है O Se A में जाने के लिए या फिर Re Registration करने के लिए। यहीं से आपका फॉर्म फिलअप होगा। बाहर से जो फॉर्म फिलअप होता है वो फ्रेश एडमिशन के लिए होता है। समझ में आ गया? तो सिंपल सा है। तो ये सारी डेट है, जो भी कार्यक्रम है आप लोग कर पाएंगे इकतीस मार्च तक। और फिर इसके जो पेपर लॉक होंगे वो आपके वही मई और जून में जाके होंगे, जब आपका जनवरी वाला रिजल्ट आ जाएगा आपका मार्च अप्रैल तक। ठीक है, उसके बाद ही वो लॉक होंगे, फिर वो JULY में एग्जाम होंगे। तो ये है कंप्लीट आपका प्रोसेस JULY 2000 इसके लिए एडमिशन के लिए। फ़ीस मैंने आपको बता दी, 500 रजिस्ट्रेशन की है, Re Registration की 750 है, O Se A में जाने के लिए भी 500 है। ठीक है, और पर पेपर की जो फीस है वो 1000 होगी। बाकी पूरा सिलेबस वगैरह कोई चेंजमेंट नहीं है, मैं आपको दिखा देता हूँ फिर से एक बार। जो सिलेबस है वही है 5.1 वाला O Level का, जिसमें चार मॉड्यूल और एमसीक्यू बेस्ड आपके पेपर होने हैं। ठीक है, ये देख सकते हैं वही वाला सिलेबस है, यहाँ पे पैटर्न दिया गया है, एग्जामिनेशन पैटर्न यही वाला। हाँ, हो सकता है JULY में OMR पे ना हो के ऑनलाइन हो जाए तो, लेकिन अभी इसके लिए कोई अपडेट नहीं है, जब होगी तो बता दी जाएगी। और सेम a level का है, इसी प्रकार से वही सारे सिलेबस हैं, वही पैटर्न मॉड्यूल यहाँ पे सारे होंगे। ठीक है, समझ में आ गया। तो आशा करते हैं आपको सारे डाउट अब क्लियर हो गए होंगे। New admission, fresh admission, re registration, O Se A level में ट्रांसफ़र, जिसको भी करना है, अगर कोई भी डाउट हो तो फिर नहीं समझ में आया हो कोई चीज़ तो नंबर तो मैंने आपको दिया ही हुआ है, seven double zero seven six five nine four eight five पे आप मैसेज कर लें।
न्यू एडमिशन के लिए, क्लास के लिए, नोट्स के लिए, प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है, या फिर O Se A में ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहे हैं तो उसकी गाइडेंस के लिए, या फिर Re Registration नहीं कर पा रहे हैं उसके लिए, ठीक है, या फिर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, पासवर्ड नहीं है, जो भी चीज़ है उसके लिए आप मुझको मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो चैनल बने रहिए और कंप्लीट यहाँ पे नोट्स अवेलेबल हैं, इसको परचेज़ करके जो भी बच्चे हैं तैयारी अपनी शुरू कर दें। बच्चों ने परचेज़ कर ली है जनवरी बैच के और वो अपनी तैयारी कर रहे हैं। तो thank you for watching.